Hello aspirants, this is Ahir and welcome you back to SSBCrackExams. Oceans का कलर चेंज हो रहा है और रीजन यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि Human-induced Climate Change ही है। तो आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये रिपोर्ट दरअसल किसने पब्लिश की हुई है, कितना सीरियस ये कंसर्न है, और साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जो वाटर ब्लूइश कलर में हमें जो देखने को मिलता है, क्या पूरी दुनिया में इसी तरीके का ओशन का कलर है या फिर कोई डिफरेंट कलर्स भी हमें देखने को मिलता है। तो आइए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो रिसेंटली न्यूज चैनल में छाया हुआ था नेचर नाम का एक बहुत ही जाना माना प्रसिद्ध जर्नल है। तो वहां पर कई सारे दिग्गज यूनिवर्सिटीज के प्रोफेसर्स और एक्सपर्ट्स ने मिलकर ये रिपोर्ट रिलीज की हुई है। उन्होंने अपने स्टडी में ये कहा कि अर्थ पर जो ओशन है उसके कलर में चेंजेस हो रहे हैं और ये चेंजेस जो है वो लगातार पिछले दो डेकेड्स यानी कि पिछले 20 सालों से हो रहे हैं और Most Likely इसका रिस्पॉन्सिबल रीजन ये बताया जा रहा है कि it is human-induced Climate Change, यानी कि ह्यूमन रीजंस की वजह से Climate Change जो आ रहा है because of that only. और एरिया की अगर मैं बात करूं तो 56% ऑफ द ओशन लैंड से भी कई ज्यादा अमाउंट ऑफ कवरेज आप इस ओशन के एरिया का कह सकते हैं, जो कि शिफ्ट हमें इस ओशन के कलर में चेंज में देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ ये स्टडी का नाम जो था वो Global Climate-change Trends Detected In Indicators Of Ocean Ecology है और पिछले ही महीने जर्नल जो बहुत ही प्रसिद्ध जर्नल है नेचर, उसने इसे रिलीज किया हुआ था। अब क्या हमें पता चला हुआ है इस फाइंडिंग्स की वजह से? देखिए, एक्सपर्ट्स का तो कहना यह है कि भले ही ओशन का कलर चेंज हो रहा हो, लेकिन ज्यादातर हमें डायरेक्ट इंपैक्ट देखने को नहीं मिलेगा मेराइन लाइफ पर। लेकिन हाँ, ये जो आहिस्ता से कलर जो चेंज हो रहा है ये क्लियरली एक इंडिकेशन हमें बताता है कि फ्यूचर में ओशन का जो इकोसिस्टम है उसका बैलेंस कहीं ना कहीं इम्बैलेंस हो जाएगा। हमें इस इन्फ्लक्स को कहीं ना कहीं रोकना पड़ेगा क्योंकि फ्यूचर में जाकर सीवियरली इफेक्ट करेगा ये ओशन के marine ecosystem लाइफ को और साथ ही साथ उन ह्यूमंस को भी ये डिस्ट्रॉय करेगा जो कि उस पर डिपेंडेंट है। मोस्ट प्रॉब्ली फिशिंग कम्युनिटी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। और साथ ही साथ इस तरीके के इकोसिस्टम के चेंजेस आने की वजह से ओशंस की प्रोडक्टिविटी जो कि बहुत ही रिच मानी जाती है उस पर भी इफेक्ट हमें देखने को पड़ेगा। और साथ ही साथ ओशन जो कि कार्बन स्टोरेजेस हाउस भी माने जाते हैं उसमें भी हमें चेंजेस देखने को मिलेंगे। और साथ ही साथ कई सारे फिशेस के लिए जो फूड सप्लाई वगैरह भी ओशन में मिलता है उस पर भी हमें मार देखने को मिलेगी। तो ये कई सारे सीरियस कंसर्न्स हो सकते हैं इन फ्यूचर। अब सबसे पहली चीज, ओशंस दरअसल बहुत ही कलरफुल होते हैं। देखिए, वाटर का तो कोई कलर नहीं होता, लेकिन ओशंस कई अलग-अलग दुनिया के अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग कलर्स के देखने को मिलते हैं। मेजॉरिटी हमें या तो ब्लू या फिर नेवी ब्लू ही देखने को मिलते हैं। इसका सबसे इंपॉर्टेंट रीजन यही है absorption and scattering of the sunlight. देखिए, सनलाइट से जो लाइट यहाँ पर डीप और क्लियर वाटर पर जो पड़ती है, जहां पर ग्रेटर या फिर लॉन्गर वेवलेंथ होता है कलर्स का, जैसे कि रेड, येलो और ग्रीन, वो ऑब्जर्व किए जाते हैं वाटर मॉलिक्यूल्स के द्वारा। लेकिन ब्लू और वायलेट जैसे रंग जिनका शॉर्टर वेवलेंथ होता है वो रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्ट बैक किए जाते हैं। दरअसल यही एक रीजन है मेजोरिटी ऑफ द ओशन हमें ब्लू या फिर नेवी ब्लू रंग का देखने को मिलता है। लेकिन जहाँ पर वाटर इतना डीप ना हो और वाटर इतना क्लीन भी ना हो तो वहाँ पर हमें अलग अलग डिफरेंट कलर्स भी वाटर देखने को मिलता है। यहाँ पर आप क्लियरली इस ग्लोब में देख सकते हो। देखिए, अगर आप अर्जेंटीना का coast line for instance example लें तो यहाँ पर हमें एक छोटा सा ब्राउन टिंट देखने को मिलेगा। अब पर्पस यहाँ पर यह है कि कई सारे रिवर्स जो है वो आकर यहाँ पर अटलांटिक के इस ओशन में मर्ज होते हैं और कई सारे डेड लीव्स वगैरह, कई सारे रिवर्स जो है वो लाकर यहाँ पर रिलीज करते हैं। So because of that clearly Argentina के उस कोस्ट लाइन पर हमें थोड़ा बहुत ब्राउनिश कलर देखने को मिलेगा। लेकिन बाकी के एरियाज अगर हम देखेंगे तो वो ज्यादातर ग्रीन कलर हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। और ये ग्रीन कलर इसलिए है क्योंकि यहाँ पर फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं upper surface of the water में। अब फाइटोप्लैंक्टन्स क्या है? देखिए, ये माइक्रोस्कोपिक मैराइन आल्गे हैं, यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं इमेज को। तो इनमें ग्रीन कलर का एक पिगमेंट होता है जिसे क्लोरोफिल कहते हैं, और यही वो क्लोरोफिल का पिगमेंट है जो कि सनलाइट को ऑब्जर्व करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर करने में एटमॉस्फेयर से, और उसे नेसेसरी साल्ट्स में कन्वर्ट करने की कोशिश करता है ताकि ये आल्गे जो है वो सर्वाइव कर सकता है। अब ये Study के मुताबिक हमें ये बताया गया है कि जो ज़्यादातर अफेक्टेड एरियाज हैं वो ट्रॉपिकल ओशन के रीजन ही हैं, इक्वेटर के आसपास के ही रीजन्स में हम इस तरीके से कलर चेंज होते हुए देखने को मिल रहा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बाकी के रीजन्स में भी ज़्यादातर ग्रीन हमें कलर देखने को मिल रहा है। अब एक और चीज़ यहाँ पर इस रिपोर्ट में ये कही गई कि ज़्यादातर ये जो कलर में शिफ्ट देखने को मिला है ये उस रीजन्स में देखने को मिला है जहां पर ocean stratification हो रहा है। ये थोड़ा बहुत सीरियस कंसर्न है। अब जानने की कोशिश करते हैं कि ocean stratification क्या है। इमेज को आप क्लियरली देख लीजिएगा, यहाँ पर हॉरिजॉन्टली ओशन के वाटर को, जहाँ ओशन का जो वाटर है वहां पर हॉरिजॉन्टल लेयर्स में से डिवाइड किया गया है। ये ऊपरी लेयर जो आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर वाटर डेंसिटी बहुत ही कम होती है, वार्मर होता है, लाइटर भी वाटर होता है, लेस साल्टी और न्यूट्रिएंट पुअर वाटर यहाँ पर होता है। वही अगर इस नीचे के लेयर को अगर आप देखोगे तो यहाँ पर हेवियर होता है, कोल्डर होता है, साल्टियर और न्यूट्रिएंट रिच वाटर होता है। तो ये दोनों फर्क यहाँ पर होते हैं और ये जो सेपरेशन हमें देखने को मिलता है उसे ocean stratification कहते हैं, यानी कि दो लेयर्स में डिफरेंशिएशन यहाँ पर। अब देखिए, ये कोई ऐसा सीरियस कंसर्न नहीं है क्योंकि नेचुरली भी अब जो कि यहाँ पर सनलाइट वगैरह की अवेलेबिलिटी होती है, अपर सरफेस में जो ओशन में होता है कई ज़्यादा एक्टिविटीज वहां पर होते हैं। सो because of that ये स्ट्रेटिफिकेशन होता जरूर है, लेकिन ओशन करंट्स की वजह से, विंड्स टाइड्स की वजह से ये दोनों लेयर जो है वो आसपास में मिलते रहते हैं। स्मूथ यहाँ पर टेम्परेचर और सैलिनिटी का ट्रांजिशन भी इन दोनों के बीच होता है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि Climate Change की वजह से ये स्ट्रेटिफिकेशन बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो चुका हुआ है, यानी कि ये जो लेयर्स हैं अब एक दूसरे में मिलने में, एक दूसरे में ये मिक्स होने में ईच अदर, वो बहुत ही आसानी यहाँ पर नहीं हो रही है। पहले स्मूथ ट्रांजिशन होता था लेकिन अब वहां पर तकलीफ हो रही है, यानी कि पूरी तरीके से दोनों लेयर्स अब सेपरेट हो चुके हैं। तो कई सारे सीरियस से कॉन्सिक्वेंसेस हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगे। सबसे पहला, ओशंस जो है वो लेस कार्बन डाइऑक्साइड ऑब्जर्व करेंगे एटमॉस्फेयर से, और जो ऑलरेडी ऑब्जर्व ऑक्सीजन है उसे प्रॉपरली वो मिक्स नहीं कर पाएंगे, और कूलर वाटर्स के जो बिलो कूलर वाटर्स होते हैं उनसे मिक्स नहीं कर पाएंगे, and because of that marine life का सर्वाइव करना बहुत ही मुश्किल है। और दूसरी इंपॉर्टेंट सी चीज ये है कि जो डीपर लेयर्स ऑफ ओशन में जो न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल होते हैं वो आसानी से सरफेस तक नहीं आएंगे बिलो ओशन से, और इसका मतलब ये कि जो फाइटोप्लैंक्टन्स है उनके ग्रोथ पर बहुत ही भारी हमें यहाँ पर यू नो चेंज देखने को मिलेगा, क्योंकि ये फाइटोप्लैंक्टन्स जो है ज़्यादातर ओशंस के अपर लेयर पर ही जीते हैं और उन्हें रेगुलर न्यूट्रिशंस वगैरह बहुत ही ज़रूरत है और इनके कॉम्पोजिशन में भी बहुत ही ज़्यादा गिरावट आ सकती है। कई सारे इफेक्ट्स हमें marine ecosystem पर देखने को मिलेंगे। थोड़ा बहुत फाइटोप्लैंक्टन्स के बारे में भी पढ़ते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, एक है फाइटो फाइटो planktons, दूसरे होते हैं जू planktons. फाइटोप्लैंक्टन्स जो है वो प्लांट्स होते हैं, एक किस्म के प्लांट्स, और जू planktons जो है वो एनिमल्स होते हैं। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं ये दोनों के बीच अंतर है, वो बहुत ही छोटे माइक्रोस्कोपिक होते हैं। देखिए फाइटोप्लैंक्टन्स को खाकर ही जू planktons जीते हैं और जू planktons को कई सारे फिश, क्रैब्स और सी स्टार्स वगैरह से कई सारे छोटे छोटे मराइन एनिमल्स खाकर जीते हैं और इन्हीं एनिमल्स को खाकर बड़े वेल या शार्क जैसे यू नो कई सारे एनिमल्स जीते हैं, यानी कि एक पूरा फूड वेब यहाँ पर डिस्टर्ब हो जाएगा इन फाइटोप्लैंक्टन्स के चेंज होने पर। तो जाहिर सी बात है कि because of ocean stratification, और ये ocean stratification भी ज़्यादातर Human-induced Climate-change की वजह से ही आ रहा है। So because of that ocean के कलर में चेंजेस भी देखने को मिल रहे हैं और इस तरीके का वेब सिस्टम भी जो है marine ecosystem का वो ऑल्टर किया जा रहा है, एंड बिकॉज ऑफ विच आने वाले फ्यूचर में uh, कई सारे चेंजेस हमें marine ecosystem में देखने को मिलेंगे। तो ये थी चंद बातें आपको इस वीडियो में जाननी थी। वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी को एक और बार याद दिला दूं कि SSBCrackExams के पास ssb interview से related full fledge online course available है। हर महीने इसके नए बैच स्टार्ट होते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इंफॉर्मेशन शेयर कीजिएगा। Apart from that, we provide you courses like NDA, CDS, AFCAT and Warrior Written is a code which you should use so that you get 10% discount. Meet you next time. Until then, stay healthy, stay safe. Thank you for watching my video. Jai Hind.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, nda, cds, afcat जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।